सबसे पहले किन्द सरकार को इस बात के लिए धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने जो हम लोगों का सुझाओ था कि रेल गाड़ी के माधियंद से ही हमारे जो प्रवासी बाहर थासे हुए है बिहार के रहने वाले लोग महां चाहे चात हो या मजदूर हो या कोई परियटक हो या कोई भी हो तो ट्रेन से ही आने की सुविधा उनके लिए बेहतर होगी कि विवस्था कर दी गई और पिछले दो दिनों से यह सिल्सिला प्रारम भी हो गया और एक बात और भेम बता देना चाहते हैं इसके बारे में हम लोगों ने जानकार करके कोई पहले से बोस्ता न आ है उनको कोई रेल का भड़ा नहीं देना राज्य सरकार रेलिवे को पैसा दे रही है और वो यहां पर आ रहे है और इसी तरह से हम लोगों ने ये निर्ने ले लिया है कि जो भी हमारे लोग विहार के लोग जो बाहर बढ़ूरी हैं बढ़ूर के हुप में काम करते यान पर आएंगे और उनके आने के बाद और किस तरह से आएंगे और कौन लोग आएंगे इसके बारे में केंडर सरकार ने जो आप डिश्टर मैनेजमेंट के अंतरगर उनका जो गाइडलाइन जानी होता है उस गाइडलाइन ने उन्होंने सपस्ट तौर प्रकार दिया और इसके बारे में विस्तरित जानकारी हमारे अधिकारियों ने देदी किसी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए तो जो लोग भी आएंगे यहां उनक कि अधिक लिए पूरा का पूरा कुरिंटाइन सेंटर बनाया गया है और इंतरगा वहां उनको 21 दिन तक रहना है और 21 दिन तक रहने के बाद जब वो निकलेंगे तो उस समय उनको जहां फसे हुए थे जिस राजिमें वहां से यहां आने में जितना भी पैसा लगा रेल का हाड़ा यहां ने प्रकार से उनको पैसा लगा वो और क्रूब जो कुरेंटाइन सेंटर पे ही हर प्रकार की सुधा वहां पर उपलब्त कराई गई है वहां रहेंगे और जब वो निकले गए किस दिन के बाद तो आने में उनको जितना में खर्च हुआ बाहर से और उसके अलावे 500 रुपया और राज सरकार उनको देगी और मिनिमम एक हजार रुपया हर व्यक्ति को ज दिया जाए और आप जानते हैं जो हमारे बिहार के लूग बिहार के बाहर थे उनको हम लोगों ने हजार रुपया देने का दिरने किया और जो भी उनका अप्रिकेशन आया उसको विचार करते हुए लगभर 19 लाक लोगों को दिया जा चुका है अब कुछी लोग बचे है जिनका जिनको देखा जा रहा है और उनको भी मिल जाए तो हम लोग जो भी काम करते हैं लोगों के हित्ने करते हैं और चाहते हैं कि यह काम हो लेकिन हमने देखा कि इधर काफी बयानवाजी आ रही है तो उसको देखते हैं हमने कहां बताते हैं वरना लोगों को लाम मिलता और इसका अनुपालन भी सुनू हो गया है कोटा से जो हमारे विद्यार्थी आ रहे हैं उनके लिए तो हम इस बात की जानकारी देना चाहते हैं और सब लोगों से मेडिया करें कि जो लोग भी बाहर से आ इनको प्रेडित करिएगा और जो करेंटाइन सेंटर है उसमें रहें यह सब के लिए उप्योगी है और जो भी लॉक्डाउन लागू किया गया है तो हम बिहार के लोगों को इस बात के लिए अभिन्न करते हैं कि हमारे बिहार वासी अधिकांस इकार दुकार कोई घर भर करत होगा लेकिन अधिकांस लोग सब लोग नियमों का पार्ण करते हैं और वही कारण है कि बिहार को उस तरह से परहसानी नहीं जो बाहर से आने वाले किसी व्यक्ति के चलते कुछ लोगों को हो गया जो की धिरे-धिरे बढ़ा है लेकिन कुल मिला करके यहां में जो यहां के होने लोगों में जो जाजगृती है उसके कारण कम से कम लोगों पर असर पड़ा है और इस प्रकार से हम लोगों यह जो करोना वायरस है उस से ऊसendo सचेत लो मैं सब लोगों से पुना अपील करूँगा है जित होने की जरुवत नहीं सजग रहने की जरुवत और अंतों गत्वा आप जान रहे कि पूरे दुनिया में यह हो रहा है यह सिर्फ कोई हम लोगों के हां की बात नहीं अनेक जगों पर बड़े पैमाने पर देश का सबसे वि मैं पर और अजगा है नहीं किन मेंगा है मैं बड़े सुनकि पसलिपेयोगों कि पूरे इंचे प्रॉण सब्स्सक्तपार मैं फ् taco comment 35 so với कि इन ग्लायबस की जरुब्याटन सब्सवीं कंट जैख सुनकिंट्यर्मस की जरुछ जर ऑुलेस स्वनकिने की चिंछ सां जगा अनour